उसकी और आर्चर की मुलाकात तीन दशक पहले हुई थी और जल्दी ही दोस्ती कर ली क्योंकि जुआ, पैसा और महिलाओं में उनकी पसंद एक जैसी थी। जल्द ही वे दोनों एक दूसरे के बिजनेस पार्टनर भी बन गए। मॉर्गन के अनुसार एक आधी रात को आर्चर नशे में गाड़ी चला रहा था और वह यात्री सीट पर था। त्रासदी तब हुई जब आर्चर ने एक पैदल यात्री को टक्कर मार दी, जिसके कारण उसकी तत्काल मृत्यु हो गई। मॉर्गन पुलिस को बुलाना चाहता था, लेकिन आर्चर ने यह मानते हुए शव को ठिकाने लगाने पर जोर दिया कि यह एक दुर्घटना है। जब दोनों के बीच बहस हुई तो आर्चर ने उसे इसी बंकर में बंद कर दिया। इसके अतिरिक्त मॉर्गन ने सोफिया नाम की एक महिला के साथ आर्चर के संबंध का खुलासा किया, जिसके पास वह सब कुछ था जो कैथरीन के पास नहीं था। लॉरेन को उसकी बातों पर विश्वास नहीं होता, इसलिए अपने दावों का समर्थन करने के लिए मॉर्गन उसे सोफिया का पता देता है और उससे इसे स्वयं जांचने का आग्रह करता है। वो उससे हेरोल्ड से पुष्टि करने के लिए भी कहता है, जो वर्षों से आर्चर के साथ है। क्रोधित होकर लोरेन चली जाती है और वो स्पष्ट रूप से इन सभी खुलासों को संसाधित करने में असमर्थ महसूस करती है। बावजूद इसके वो किसी तरह शांत रहती है। फिर वो एमिलियो से संपर्क करती है और उसे मॉर्गन के बैकग्राउंड की जांच करने को कहती है। फिर वो मॉर्गन द्वारा सोफिया के दिए गए पते पर जाती है। जब सोफिया से उसके पिता के साथ संबंध के बारे में पूछा गया तो उसने जवाब दिया कि वह आर्चर से पोकर गेम में मिली थी। जैसे ही दोनों बातें करना जारी रखते हैं, लॉरेन की नजर एक युवा लड़के की तस्वीर पर पड़ती है और लॉरेन सोफिया से उसके बारे में पूछती है। जवाब में सोफिया ने एक चौंकाने वाला सच उजागर किया। वो लड़का उसका बेटा एलेक्स है, जो लोरेन का सौतेला भाई भी है। इस सबसे अभिभूत होकर लोरेन अपने आंखों में आंसू लेकर चली जाती है। बाद में वह हेरोल्ड के कार्यालय जाती है और परिवार से रहस्य छिपाने के लिए उस पर अपना गुस्सा प्रकट करती है। इसके जवाब में हेरोल्ड का कहना है कि गोपनीयता रखना उनकी जिम्मेदारी है। लोरेन और छिपी हुई जानकारी के बारे में पूछती है, जिस पर वह कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है जो उसे नुकसान पहुंचा सके। वो ये भी दावा करता है कि वो बाकी जानकारी अभी भी छिपाकर रखेगा और सुझाव देगा कि वह आगे बढ़ जाए। इसके बाद लॉरेन अपनी मां के पास जाती है और मॉर्गन वॉर्नर के बारे में पूछती है। हालांकि नाम से कुछ भी ट्रिगर नहीं होता क्योंकि उसे कोई जानकारी नहीं थी। फिर तनावग्रस्त विलियम प्रवेश करता है। जब उससे सवाल किया गया तो उसने कहा कि सब कुछ करने के बावजूद उसे वोट का नुकसान हो रहा है। इसके बाद विलियम ने लॉरेन को रैली में शामिल होने का आग्रह किया, जिसे वह झिझकते हुए सहमत हो गई। उसी रात अधिक जानकारी प्राप्त करने के लक्ष्य से लोरेन फिर से बंकर में जाती है। वो उस पैदल यात्री के शव के ठिकाने के बारे में पूछती है जिसे उसके पिता ने दफनाया था। इसका जवाब देते हुए मॉर्गन ने एक डील रखी। वो उसे वहां तभी ले जाएगा जब वो उसे उसके बाद आजादी देगी। हालांकि लोरेन सहमत हो गई और वे बाहर जाने का साहस करने लगे। इतनी लंबी अवधि के बाद बंकर से बाहर निकलते ही मॉर्गन की भावनाएं बढ़ गईं। उसे विश्वास ही नहीं हो रहा कि आखिरकार वह बाहर निकलने में कामयाब हो गया है। अगले दृश्य में लोरेन मॉर्गन के निर्देशों के अनुसार जंगल की ओर चली जाती है। थोड़ी देर बाद वे दफन स्थल पर आते हैं और वो तुरंत खुदाई शुरू कर देती है। उसके डर की जल्द ही पुष्टि हो गई। उसे एक मानव खोपड़ी मिलती है और मॉर्गन के दावों की पुष्टि होती है। अभिभूत होकर लोरेन ने अवशेषों को फिर से दफना दिया और बंकर में लौटा आई। फिर लॉरेन उसे लोहे का कॉलर फिर से पहनने का आदेश देती है, लेकिन वह उससे उसे धोखा न देने की विनती करता है और उसे याद दिलाता है कि वह एक ईमानदार वकील है और वह अपने पिता की क्रूरता को न दोहराए। मॉर्गन कहता है कि कारावास के कारण वो अपनी मां के अंतिम संस्कार में भी शामिल नहीं हो सका।
वो उससे विनती करता है कि वो उसे अपने शेष वर्ष शांति से बिताने दे, बिना किसी नुकसान के उनके जीवन से गायब होने की कसम खाता है। लेकिन उसके हार्दिक स्पष्टीकरण के बावजूद लोरेन, जो अब किसी भी चीज के बारे में निश्चित नहीं है, माफी मांगती है और चली जाती है। बाद में वो जासूस को फोन करके पूछती है कि उसे मॉर्गन के बारे में कोई जानकारी मिली है, लेकिन एमिलियो का कहना है कि इसमें कुछ और दिन लग सकते हैं। अगले दिन लॉरेन अपने भाई के कार्यालय जाती है, मार्गदर्शन मांगती है और ये दिखावा करती है कि यह उसके अदालती मामले के लिए है। वो एक काल्पनिक दृश्य प्रस्तुत करती है, पूछती है कि वो उस व्यक्ति के साथ क्या करेगा जिसके पास सभी रहस्य हैं और जो खतरा भी पैदा करता है। विलियम दो विकल्प पेश करता है, व्यक्ति के शरीर को नदी में बहा देना या हमेशा के लिए गायब हो जाने की धमकी देना। विचार करने के बाद लॉरेन वापस बंकर में जाती है और मॉर्गन से वादा करने को कहती है कि वो हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। एक बार जब वो ऐसा कर लेता है तो वो उसे अपने प्रस्थान के लिए तैयार होने का निर्देश देती है और आश्वासन देती है कि उसे उस रात मुक्त कर दिया जाएगा। इसके बाद लॉरेन हेरोल्ड के पास पहुंचती है और उसे उस व्यक्ति के लिए दस लाख डॉलर और एक निजी जेट की व्यवस्था करने के लिए कहती है। हेरोल्ड की पूछताछ के बावजूद भी लॉरेन ने कुछ भी बताने से इनकार करा। जैसे ही मॉर्गन जाने के लिए तैयार हुआ, लॉरेन ने उससे पूछा कि क्या उसके पिता ने उसके बारे में कुछ बताया था। मॉर्गन की आर्चर को अपनी बेटी पर बहुत गर्व था, लेकिन उन्हें यह बात पसंद नहीं थी कि वह उनके दोस्तों का विरोध करती थी। अंत मॉर्गन एक और रहस्य बताता है। उसका भाई विलियम यूनियन प्रतिनिधियों को रिश्वत देता है। क्रोधित होकर लॉरेन तुरंत अपने भाई के कार्यालय जाती है। जवाब में विलियम स्वीकार करता है और कहता है कि आगे बढ़ने के लिए रिश्वत देना महत्वपूर्ण है। उसका दावा है कि जिला अटॉर्नी के रूप में उनके पिता ने भी रिश्वतखोरी का सहारा लिया था। ये सब सुनकर क्रोधित लोरेन उसे थप्पड़ मारती है और वहां से चली जाती है।